हेलो एवरीवन, आज हम बताने जा रहे हैं how to clean chimney. So chimney ऐसी चीज़ है जो आप रेगुलरली यूज़ करते हैं और कई बार दिन में यूज़ होते हैं तो जल्दी गंदी हो जाती है, तो इसको हमको रूटीन में साफ़ करना ज़रूरी होता है। तो आप महीने में एक बार इसको साफ़ कर लें तो बेस्ट है आपके लिए, तो आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी क्लीनिंग के लिए। नहीं तो फिर अगर आप छः महीने या एक साल में एक बार करेंगे तब तो ये बहुत गंदी हो जाएगी। तो इसका आप ध्यान रखें, आप इसको हर एक महीने में एक बार इसको clean ज़रूर कर लें तो ये मेंटेन रहेगी और आपका जो chimney का यूज़ है वो अच्छे से होगा। तो चलिए देखते हैं कैसे clean की है मैंने। सबसे पहले इसका एक कंटेनर आता है chimney के साथ। ये 500 हंड्रेड एमएल का वाटर मैंने इसमें डाल लिया था। तो इसमें मैंने वाटर डाल के हाफ़ और उसमें डिटर्जेंट पाउडर डाल के उसको मिक्स करके ऑटो clean मोड ऑन कर दिया था। Chimney ऑन करके ऑटो clean मोड ऑन करने के बाद वो जो डिटर्जेंट वाला वाटर था वो उसमें ऐड कर लिया था। और क्योंकि मैंने ऑटो clean जो प्रोसेस है वो स्टार्ट कर दिया था तो उसने ये ऑटोमेटिकली clean करके ये वाटर उसमें से छोड़ दिया था, जो कि मैंने अलग कंटेनर में डाल दिया है। और अब मैं इसके ये जो ग्रिड्स हैं इनको, इनका लॉक खोल लूँगी और ये इनको साफ़ करने डाल दूँगी। तो इसके लिए क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इसमें गंदगी लगी हुई है तो इसके लिए आप कोशिश करें कि आप हमेशा हॉट वाटर यूज़ करें। तो हॉट वाटर मैंने एक कंटेनर में ले लिया था और उसके बाद डिटर्जेंट पाउडर डालने के बाद वो जो ग्रिड्स हैं और जो हमने ट्रे निकाली थी वो सब मैं इसमें एक एक करके डाल दूँगी। हॉट वाटर में डालने के बाद इसको आप कुछ घंटे, मतलब चार से पाँच घंटे गले रहने दीजिए, जिससे वो आसानी से वॉश हो सके। और साथ ही साथ मैंने अब बेकिंग सोडा ले लिया था, विनेगर और विम जेल या डिश वॉशर ले लिया था और उसको मिक्स करके एक लिक्विड प्रिपेयर कर लिया था, जिससे मैं ये chimney के सरफेसेस को clean कर रही हूँ। तो आप इसको कोई भी स्पेयर ब्रश या फिर जो आपका यूटेंसिल ब्रश है उससे clean कर सकते हैं और फिर उसके बाद एक क्लॉथ से आप उसको पूरा clean कर लीजिए जो लिक्विड प्रिपेयर किया उससे। तो ये सब सारा जो सरफेस है उसका clean हो जाएगा और जितनी भी गंक लगी थी वो सब clean हो जाएगी। साथ ही साथ जो चार से पाँच घंटे हमने ट्रे और जो ग्रिड्स गलाए थे उनको भी मैं अच्छे से लिक्विड और डिश वॉश से साफ़ कर लूँगी जेल से, और ये अच्छे से clean हो जाएंगे क्योंकि इनको हमने हॉट वाटर में डिप करके रखे थे। तो कोशिश करिए कि इनको कुछ देर आप गला के रखिए जिससे जितनी भी गंक है वो आसानी से निकल जाए। तो बस आप ऐसा एक लिक्विड फॉर्म कर लीजिए और उसको आप clean कर सकते हैं। ये सरफेसेस को अच्छे से प्रॉपर क्लीनिंग हो जाएगी, डीप क्लीनिंग। इसको आप मंथली बेसिस पे करिए तो आपकी chimney के लिए भी अच्छा है और
लॉन्ग रन के लिए भी अच्छा है। So thank you for watching WonderlaAmita. Please like, share and subscribe.